हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किसी भी बात को universe तक पहुंचने में 21 डेज ही क्यों लगते हैं, वो थोड़ी जल्दी क्यों नहीं पहुंच जाती? क्योंकि सर हमारे थोड़ी सी क्या जल्दी है, हमारे क्या है कि अभी परीक्षा आ रही है अभी 10 दिन बाद, और सर 21 दिन का तो टाइम ही नहीं है, तो थोड़ा जल्दी नहीं हो जाएगा क्या? तो मेरी बात को आप समझिए कि universe जो होता है ना, वो पहले तो आपसे कंफर्मेशन चाहता है। कंफर्मेशन मतलब, कंफर्मेशन मतलब कि देखो भाई साहब ऐसा है कि आप जो भी चाहते हैं पहले वो कंफर्म तो कराएं। सुबह आप कुछ और कहते हैं, दिन में किसी की बात सुन लेते हैं, आपका मत चेंज हो जाता है। फिर शाम को कोई आके कुछ कह रहा है, फिर आप चेंज हो गए। आपने सुबह डिसाइड किया कि मुझे कलेक्टर बनना है और मैं कलेक्टर की एग्ज़ाम दूंगा, बस बात ही ख़त्म। दोपहर में कोई आया, उसने कहा कि मेरे एक अंकल जी का लड़का है, वो भी कलेक्टर की तैयारी कर रहा कर रहा था, बट करा उसने पाँच सात साल, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो फिर वो तो छोड़ के आ गया। अच्छा, तो फिर मैं एक काम करता हूँ, उससे छोटी वाली कर लेता हूँ। तो सुबह आप कुछ और सोच रहे थे, दिन में आप फिर बदल गए हैं। मौसम, वो है ना गाना, मौसम की तरह तुम भी बदल तो न जाओगे। तो ये universe कह रहा है क्या कि मौसम की तरह तुम बदल जाते हो यार बार बार। तुम सुबह कुछ और सोचते हो, शाम को आपने सोचा हुआ चलो एसडीओ बन जाऊंगा, फिर शाम को कोई आया, अरे हमारे एक मामा जी के लड़के हैं वो कर रहे थे, पर बहुत ज़्यादा कंपटीशन था, तो वो तो फिर अभी उनके दुकान खोली, और पैसे भी लग गए पाँच दस लाख रुपए, और फिर दुकान पे बिठाना पड़ा। अच्छा ठीक है, फिर मैं और कुछ बन जाता हूँ, फिर आप चेंज हो गए। तो universe जो है ना वो कंफर्मेशन चाहता है। कंफर्मेशन देने में 21 डेज़ लगते हैं। मतलब अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में 21 डेज़ तक सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, सोच रहे हैं, तो वो चीज़ आपके सामने प्रकट हो जाती है। तथास्तु। तो तथास्तु बोलने में 21 दिन का समय लगता है। आप ये सोचें कि यार जो मैं सोच रहा हूँ वो थोड़ा जल्दी हो जाए, ठीक है जल्दी करवा देते हैं। तो आप कहीं कार लेके जा रहे हैं, रात का समय है, मान लो मैं ही जा रहा हूँ, रात का समय है और मैं गाड़ी में अकेला हूँ और अंधेरा हो रहा है, और एकदम से मेरे मन में विचार आया कि यार कहीं भूत वूत नहीं आ जाए। और जैसे ही मैंने सोचा, अब मुझे तो चीज़ें जल्दी चाहिए, तो जैसे मैंने सोचा यार कहीं भूत नहीं आ जाए यार, और इतनी देर में हेलो भूत आ गया, तुमने बुलाया और हम चले आए, जान हथेली पर ले आए, जान हमारी नहीं तुम्हारी ले जाएंगे अब। तो अगर आपने सोचा यार कहीं जैसे कोई हाथी आ रहा है और यार ये हाथी मेरे ऊपर नहीं चढ़ जाए, इतनी देर में हाथी ने कहा बस भैया आ ही रहा हूँ, एक दो मिनट बस ये केले खा लूँ, ये भैया दे रहे हैं, फिर आपके ऊपर चढ़ूंगा मैं। तो इतना जल्दी नहीं होता है। कंफर्मेशन 21 डेज। आपको अगर लगता है कि ये सब बातें फालतू है तो आप एक काम करो, नेगेटिव पॉजिटिव सोचने में आपको परेशानी आ रही है ना, पॉजिटिव सोचने में बड़ा दुख लगता है, है ना, बड़ा बड़ी मुश्किल है पॉजिटिव सोचने में। हालांकि मैं आपको पॉजिटिव सोचना भी सिखा दूंगा, है ना। सेवन डेज़ का हमारा एक कोर्स है, ये वैसे चल रहा है अभी, इसमें पांच बैच तो मैं कंप्लीट कर चुका हूँ, है ना। और अभी सिक्स्थ बैच आपका जो है ये उन्नीस तारीख से शुरू होगा, उन्नीस जनवरी से रात को नौ बजे। तो इसके लिए आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप जरूर कर दीजिएगा, seven eight nine double eight double two six zero six, और उसमें केवल इतना लिखिएगा ज्वाइन वेबिनार या ज्वाइन सेमिनार, ऐसा करके आप लिख दीजिएगा, ज्वाइन वर्कशॉप लिख दीजिएगा। तो ये उन्नीस तारीख से शुरू हो रहा है नया बैच, है ना। अभी सोलह तारीख है, उन्नीस तारीख को रात को नौ बजे से दस सवा दस बज जाती है उसमें, ठीक है। सेवन डेज़ का प्रोग्राम रहेगा, लेकिन उन सेवन डेज़ में हम जो प्रेयर करेंगे अलग अलग, स्टार्टिंग में अलग करेंगे, फिर बाद में अलग करेंगे, ठीक है। तो उससे जो है आपका सात दिन के अंदर अंदर मैं आपका जो माइंड है वो पूरा पॉजिटिविटी से फुलफिल कर दूंगा, बिल्कुल डोंट वरी, ठीक है। और बीच में हम law of attraction क्यों काम नहीं करता है उसके ऊपर तीन दिन तक चर्चा करेंगे, और अगले चार दिन तक हम ये चर्चा करेंगे कि किस तरीके से हमारी वाइब्रेशन को हाई करके और हम जो चाहें वो पा सकते हैं, जीवन में कैसे खुश रह सकते हैं। तो ये हैप्पीनेस प्रोग्राम है और law of attraction की वर्कशॉप है, बहुत ही शानदार, ठीक है। अभी पांच बैच में कंप्लीट कर चुका हूँ इसकी पिछले तीन दिनों में, मतलब चल रही है, एक रात को नौ बजे चल रही है, जो खत्म होगी अट्ठारह को, उन्नीस की आपको चालू हो जाएगी, ठीक है। तो अब बात करते हैं कि सर जो आ, कहाँ था मैं, क्या बता रहा था मैंने, हाँ मैं यूँ कह रहा था कि आप लोग जैसे पॉजिटिव सोचने में थोड़ी मुश्किल आती है, है ना, ओके। जिसको सीखना है ना पॉजिटिव कैसे सोचे, वो ये वर्कशॉप ज्वाइन कर लेना, पक्का काम हो जाएगा। अब आपको अगर पॉजिटिव सोचने में बड़ी परेशानी आ रही सर कैसे सोचे पॉजिटिव, तो आप एक काम करो, नेगेटिव तो आप आराम से सोच लेते हो ना, तो ऐसा करो कि जैसे आपका कोई भी काम जो अच्छा चल रहा है या आप किसी रिश्ते में है जो बहुत बढ़िया चल रहा है, है ना, तो इक्कीस दिन तक लगातार बस उसके बारे में ये सोचो कि यार कहीं ये आदमी मेरे को धोखा नहीं दे दे यार, कहीं ये मेरे को धोखा नहीं दे दे, मुझे लग रहा है कि मुझे धोखा देगा, मुझे पक्का यकीन है, मुझे पक्का यकीन है। बस ऐसे करते रहो इक्कीस दिन तक। उस व्यक्ति के बारे में सोचो कि ये बहुत बेकार आदमी है, ये मुझे धोखा देगा। बाईसवें दिन अगर कोई ऐसी न्यूज़ नहीं आ जाए आपके पास, है ना, तो फिर मेरे को बता देना कि यार मैं अब तुम्हारे साथ अब और ज़्यादा नहीं रह सकता। अगर तुमको इसका सबूत चाहिए ना, और पॉजिटिव आप सोच नहीं सकते कि सर हमसे पॉजिटिव तो नहीं सोचा था, तो ये चीज़ करके देख लो। कोई आपका बिजनेस चल रहा है उसके बारे में सोच लो कि यार कहीं ऐसा नहीं हो कि यार ये बंद हो जाए, कहीं ऐसा नहीं हो कि बंद हो जाए। इक्कीस दिन आप सोच लो, बाईसवें दिन आपके पास कुछ ना कुछ खबर आ जाएगी। मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ऐसा करना आप, मैं तो एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मतलब कि अगर आप इक्कीस दिन तक रेगुलर ये सोच रहे हैं कि I am positive, I am money magnet, I can do anything, मैं कुछ भी कर सकता हूँ और मैं जो चाहे वो हासिल कर सकता हूँ, तो 21 दिन में आप पॉजिटिव हो जाएंगे। अगर आप 21 दिन तक किसी भी चीज़ के बारे में जैसा सोच रहे हैं वैसा हो जाएगा। आप अगर ये सोच रहे हैं कि ये व्यक्ति मुझे, मुझसे आके बात करेगा, ये मुझसे आके बात करेगा, 21 दिन तक अगर आपने उस व्यक्ति के बारे में सोच लिया, 22वें दिन वो व्यक्ति आपके पास आके आपसे बात करेगा। आप आजमा के देख लो इस चीज़ को विथ फुल पॉजिटिव एटीट्यूड। तो किसी भी चीज़ का कन्फर्मेशन देने में 21 डेज लगते हैं। कोई भी रिश्ते जो है वो कैसे बिगड़ते हैं पता है? वो शक की बुनियाद पे बिगड़ते हैं। हम शक करते हैं और एक दिन में नहीं बिगड़ते हैं, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, 21 दिन तक आपने किसी चीज़, किसी व्यक्ति के ऊपर शक किया, 22वें दिन आपको उसकी एक्टिविटी, उसकी आदतें ऐसी लगने लग जाएगी कि जो मैं सोच रहा था वो बिल्कुल सच था, मुझे पहले ही पता था। ये कैसे होगा? ये आपने ही किया 21 दिन तक सोच सोच के, है ना। गांठ अगर पड़ जाए तो फिर रिश्ते हो या डोरी, लाख करें कोशिश खुलने में वक्त तो लगता है। प्यार का पहला खत लिखने में वक्त तो लगता है। अब तो नहीं लगता है, प्यार का पहला खत पहले लगता था, है ना, हमने लिखे थे पहले खत, उस समय वक्त लगता था, पहुंचाने में बड़ी दिक्कत आती थी। आजकल तो हाय व्हाट्सअप, इंस्टा, कोई दिक्कत ही नहीं है, नाम ढूंढो इंस्टा पे Shyam Mujavadiya मिल जाएगा, है। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा भी है आईडी Shyam Mujavadiya. तो बात यह है कि अच्छा, शक के बारे में एक बहुत अच्छी लाइन है, मैं आपको सुनाता हूँ, सुनना। अगर आपके जीवन में किसी व्यक्ति पे आप शक कर रहे हैं ना, तो एक बहुत अच्छा वो है सॉन्ग और उसकी कुछ लाइन है, मैं बताता हूँ आपको, आपको मज़ा आएगा। हाँ, सुनना ध्यान से, शक के बारे में है ना, सुनो। आँख धोखा है क्या भरोसा है, आँख धोखा है क्या भरोसा है, सुनो दोस्तों शक दोस्ती का दुश्मन है, अपने दिल में इसे घर बनाने ना दो, कल तड़पना पड़े याद में जिनकी, रोक लो रूठ कर उनको जाने ना दो, बाद में प्यार के चाहे भेजो हजारों सलाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते, जिंदगी के सफ़र में गुजर जाते हैं जो मकाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। मतलब शक जो है ना वो दुश्मन है हमारा, शक नहीं करना किसी के ऊपर, क्योंकि जो लोग एक बार अगर आपसे दूर चले गए आपकी ही शक के कारण, तो वो फिर चाहे भेजा करो उनको हज़ारों सलाम, लेकिन वो फिर नहीं आते, क्योंकि फिर वो है ना, अगर उनकी गलती नहीं होती है तो फिर वो टूट जाते हैं, फिर उनका विश्वास उठ जाता है। इसलिए कुछ भी फैसला सोच समझ के करना चाहिए। तो हम तो बात कर रहे थे 21 दिन में universe कैसे काम करता है। तो 21 दिन में बिल्कुल ऐसे काम करता है कि 21 दिन तक उस तक कंफर्मेशन, कंफर्मेशन पहुंच जाता है कि हाँ मुझे यही चाहिए। और वो कंफर्मेशन कैसे पहुंचता है? आपकी थिंकिंग से। मैं जो चाहे वो पा सकता हूँ, मैं जो चाहे वो पा सकता हूँ, मैं जो चाहे चाहे वो पा सकता हूँ। तो जब आप 21 दिन तक इसी चीज़ को अपने दिमाग में चला रहे हैं तो ऊपर से कंफर्म्ड मैसेज आ जाता है, चलो ये आदमी अब पंछी बनूँ उड़ता फिरूँ मस्त गगन में, आज मैं आज़ाद हूँ दुनिया के चमन में। समझे आप? तो ये है लॉजिक, इसलिए 21 दिन लगते हैं क्योंकि कंफर्मेशन देना पड़ता है ना। चलिए, तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, है ना। जो नए लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें और आप कमेंट करें। मैं आपके कमेंट्स पढ़ता हूँ और वहाँ से मुझे टॉपिक मिलते हैं, क्योंकि ये किसी ने कमेंट किया था कि सर 21 ही दिन क्यों, 22 क्यों नहीं, है ना। 21 दिन का एक ऐसा लॉजिक है। Okay everyone, thank you, thank you so much. भगवान आपका भला करे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और जिनको वर्कशॉप ज्वाइन करना है वो बिल्कुल ये वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें हम स्टार्टिंग में एक प्रेयर करते हैं universe की, बहुत ही शानदार। मैंने यूट्यूब पे वीडियो भी अपलोड कर रखा है, आप देख सकते हैं। 10-12 मिनट की होती है। फिर बाद में भी करते हैं और बीच में हम ये डिस्कशन करते हैं कि कैसे हमारी वाइब्रेशन बढ़ाएं, विजुअलाइजेशन कैसे करें, law of attraction की टेक्निक जल्दी कैसे काम कर सकती है। ओके, सो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करिएगा तो आपको जो 19 जनवरी से जो बैच स्टार्ट हो रहा है रात को 9 बजे, उसमें ऐड करेंगे, क्योंकि उसके बाद में बैच थोड़ा लेट शुरू होगा, ठीक है, अगले मंथ शुरू होगा। Okay everyone, thank you so much.